नवश्कार दोस्तों मैं हूँ डोक्टर मृश्कारी आपका अपने यूट्यूब चैनल हेल्थी सब्सक्राइबर्स पर स्वागत करता हूं आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक पेटेंट मेंडिसीन के बारे में जिसे एडल फार्मा किमपणी मुनाती है डल ताकि आने वाली हेल्थ रेटेट वीडियो से आप अपडेट इट रहें आइरन डेफिसेंसी ड्रोफ के नाम से एडल फूर्टिन आती है एनीमिया के केस में पेशेंट को यह दी जाती है जिन लोगों का एच बी यानी हीमोगलोविन कम हो जाता है उसको बढ़ाने के डाहि होने पर पेशेंट को खास तोर पर रह नीमिया देखने को मिलता है या कुछ डीजीज होती है जिनके गठेट का नीमिया हो जाता है ऐसी केश में patient को iron deficiency भी एक कारण हो सकता है या फिर severe blood loss भी एक कारण हो सकता है degenerative dysfunction भी इसका एक कारण हो सकता है अगर blood stream में toxin चले गई हो या chronic infection हो तो ऐसी condition बनती है चलिए अब जानते हैं कि adult 14 में कौन सी homeopathic medicines का composition रहता है दोस्तों इसमें सबसे पहली दवाई होती है आर्जेनिक album दोस्तों यह हमारे organs की सभी सेल पर एक्ट करती है patient को अगर सैप्टिक हो तो उसको ठीक करती है patient की कमजोरी दूर करती है और patient को recover करने में काफे मददगार दवाई रहती है फेरामेट इसमें अगली दवाई डाली है जो HP बढ़ाने के लिए बहुत मददगार दवाई रहती है अनीमिया के patient में कास तोर पर यह दवाई देने से खोन की कमी पूरी होती है हीमोग्लोबीं बढ़ता है इसमें नैट्रम योड डाली है जिन लोग का वीक डाईजेशन रहता है इसे लोग जो जो एनीमिया के शिकार रहते हैं उनका पूर डाईजेशन हो या फिर मालनोटीशन की कमी हो उनके अंदर कोपोशन के शिकार रहते हो एनीमिया के पेशेंट अगर मालनोटिशन का शिकार हो, कोपोशन का शिकार हो, या फिर पेशेंट का मेटाबोलिज्म डिस्टरब हो, तो ये दवाई देने से काफी रहात मिलती है पेशेंट में, एनिमिया ठी होता है, हिमगलोवीन बढ़ता है, पेरन डैफिसिंसी दूर होती है, खाना काने से आदे घंटे पहले, बच्चों में भी दिन में तीन बार खाना काने से पहले देनी चाहिए, लिकिन इसकी हाफ डोज हो जाती है, साथ से तस बूंदे, दोस्तों, अगर आप किसी बिमारी से पेडित हैं, और आप इसका हो में पतेक ट्रेटमेंट चाहते हैं, या कोई सलहा लेना चाहते हैं, तो देए वोटसप नमबर पर हमसे संपकर कर इलाज या सलहा ले सकते हैं, वीडियो देखने के लिए दन्यावाद चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो शेयर करें, और कमेंट शेक्शन में हमें बताएं कि आप मारी वीडियो आपको कैस लगती है, थेंक्यू